Hello everyone, this is me Saumya and you all are on my channel Somya's life. So guys, आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला लुक एंड ये मैंने ईद के लिए क्रिएट किया है। तो आप लोग इस बार ईद पे अपने घर पे इस तरह से रेडी हो सकते हो। एंड गाइस, ये बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही क्विक Makeup है, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस Makeup को करने में। एंड आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप लोग ये लुक किस तरह से क्रिएट करते हो। सो गाइज़, अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को एंड शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड family के साथ। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। एंड इस लुक को क्रिएट करने में आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही ईजी तरीके से आप लोग क्रिएट कर सकते हो। उसके लिए आपको मेरी वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। So without wasting any time आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. सबसे पहले यहाँ पे मैं स्किन केयर से स्टार्ट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर यहाँ पे यूज़ किया है एंड आपको अच्छे से इसको स्प्रे कर लेना है एंड डैप डैप करके इसको ड्राई कर लेना है अपने पूरे फेस पे। एंड आप लोग देख सकते हो ये अच्छे से ड्राई हो गया है। एंड इसके बाद आपको अप्लाई करना है यहाँ पे कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम। यहाँ पे मैंने गुड वाइब्स की ही सेफ्रन क्रीम यूज़ की है, डे क्रीम। आप लोग कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आप मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज़ करते हो। तो आपको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है एंड ये हो गया है डन। इसके बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का ही फेशियल ऑयल। तो यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है एंड मैं अपने हैंड्स की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने पूरे फेस पे। एंड यहाँ पे मेरी ड्राई स्किन थी इसलिए मैंने यहाँ पे फेशियल ऑयल को यूज़ किया है। उसके बाद यहाँ मैं फेस सीरम यूज़ कर रही हूँ लोटस का, उसको मैं अच्छे से डॉट डॉट करके अप्लाई कर लूँगी एंड उसके बाद मैं हैंड्स की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ये स्किन केयर फॉलो करने से जब आप बेस अप्लाई करोगे तो वो बहुत ही फ्लॉलेस लगता है। एंड यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ बायोटिक के lip balm. And skin care के बाद आपको फाइव मिनट्स तक वेट करना है जिससे जो भी प्रोडक्ट हैं वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। एंड ये हो गया है डन। इसके बाद यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ concealer as a eye shadow primer. तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले आई Makeup से स्टार्ट किया है एंड आपको ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे नाइन टू फाइव का लूज़ पाउडर, इससे मैं अच्छे से सेट कर लूँगी जिससे कोई भी क्रीज लाइन ना पड़े। एंड इस तरह से सेट करने के बाद अब मैं यहाँ पे आई Makeup स्टार्ट करूँगी। तो ये वाला शेड लिया है मैंने एज अ ट्रांजिशन शेड। तो यहाँ पे उससे फिर मैं डार्क यूज़ करूँगी ब्राउन शेड। तो यहाँ पे मैंने एज अ ट्रांजिशन शेड उसी के ऊपर इसको अप्लाई किया, अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। एंड अब मैंने ये वाला शेड लिया है, अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करूँगी इस तरह से एंड मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी इसको। एंड इस तरह से ब्लेंड करने के बाद आपको क्या करना है, इसको पूरी आईलिड पे अप्लाई करना है जो मैंने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई किया था। तो इस तरह से मैं पूरी आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी।
उसके बाद यहाँ पे मैंने ब्लैक लिया है कलर, तो यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर को अच्छे से अपने पूरी आईलिड पे अप्लाई कर लिया है, जिससे कि जो भी गोल्डन कलर है वो अच्छे से उभर के आ पाए। तो यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं ब्लेंड कर लूँगी, जिससे कि जो मेरा आई Makeup है वो अच्छा लगे। ब्लेंडिंग से आपका आई Makeup बहुत अच्छा लगता है, तो आपको अच्छे से ब्लेंड करना है। तो उसके बाद यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ ये गोल्डन शेड। इसको मैं अपने फिंगर्स की हेल्प से ही अपने आईलिड पे लगा रही हूँ। इस तरह से आपको पूरी आईलिड पे अप्लाई कर लेना है। एंड यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है। उसके बाद आपको फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश से इसको ब्लेंड कर लेना है, जिससे जो भी आपका बाहर निकल गया हो वो एकदम सेट हो जाए आपके ट्रांजिशन शेड में। एंड यहाँ पे मैं अब मैं लिक्विड आई शेडो लगाऊंगी इस कलर का। एंड यहाँ पे गोल्डन कलर का मैंने लिक्विड आई शेडो अप्लाई किया है। एंड सेम Makeup मैं दूसरी आई पे भी कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने दोनों आई के डन हो गए हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने वेट वाइप्स यूज़ किए हैं, जो भी मेरा फॉल आउट हो गया उसको क्लीन करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्लीन कर लिया है। अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी मेबलिन कोलोजल का ही ये आईलाइनर। गाइज़ यहाँ पे मैंने स्केच आईलाइनर यूज़ किया है क्योंकि ये बहुत ही ईजिली तरीके से लग जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसको अपनी आईज़ पे अप्लाई कर लिया है एंड ये हो गया है डन। तो यहाँ पे मैंने दोनों आईज़ पे अप्लाई कर लिया है। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का ही हाइपर कर्ल मस्कारा। एंड आपको इस तरह से ऊपर को उठाते हुए इसको अप्लाई करना है। आपको upper eyelashes and lower eyelashes दोनों जगह अप्लाई करना है। एंड इस तरह से आपको अप्लाई करने के बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ प्राइमर। तो यहाँ पे मेरा फर्स्ट स्टेप है प्राइमर, तो इसको मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत है। प्राइमर आपके ओपन पोर्स को ब्लर करता है एंड आपके Makeup को लॉन्ग लास्टिंग रखता है। इसके बाद यहाँ पे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने हैंड्स की हेल्प से। उसके बाद मेरा सेकंड स्टेप है यहाँ पे फाउंडेशन। तो यहाँ पे मैंने फाउंडेशन ले लिया है। अब मैं इसको डॉट डॉट करके इसको पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। एंड यहाँ पे मैंने मेबलिन फिट मी का ही फाउंडेशन यूज़ किया था, जिसमें मेरा शेड है 128 वार्म न्यूड। उसके बाद यहाँ पे मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसको अच्छे से यहाँ पे ब्लेंड कर लूँगी। एंड आप लोग देख सकते हो ये अच्छे से ब्लेंड हो गया है। उसके बाद यहाँ पे मैं मेबलिन फिट मी का ही कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। एंड कंसीलर आपको अपने अंडर आई एरिया पे एंड जो भी आपके हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं वहाँ पे एंड जो भी आपके डार्क स्पॉट्स होते हैं उनको हाइड करने के लिए हम कंसीलर यूज़ करते हैं। एंड जो भी हमारे हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं उनको शो करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है। अब मैं अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको इस तरह से ब्लेंड कर लूँगी। एंड ब्लेंडिंग आप लोग को अच्छे से करनी है। तो यहाँ पे मैंने ब्लेंड कर लिया है। अब यहाँ पे मैं लैक्मे नाइन टू फाइव का ये लूज़ पाउडर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने कंसीलर को सेट कर लूँगी। एंड कंसीलर को सेट करना गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जो भी हमारी क्रीज लाइन होती है वो ना बने हमारे फेस पे। उसके बाद यहाँ पे मैं एक ब्रश ले रही हूँ एंड इसकी हेल्प से मैं जो भी एक्स्ट्रा पाउडर मेरे फेस पे लग गया है उसको मैं रिमूव कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने इसको रिमूव कर लिया है। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ निविया की लिप बाम। तो जो भी लिप बाम मैंने यूज़ की थी तो एक बार मैं दोबारा से यूज़ कर लेती हूँ, जिससे कि लिपस्टिक लगाऊँ तो वो ड्राई ड्राई ना लगे। अब मैं यहाँ पे कॉन्टोरिंग के लिए फेसेस कनाडा की ये फेस पैलेट यूज़ कर रही हूँ। एंड यहाँ पे मैंने वेट एंड वाइल्ड का ही कॉन्टोरिंग ब्रश यूज़ किया है। उसको मैं अच्छे से इस तरह से कॉन्टोर कर लूँगी। एंड इस तरह से ही आपको कॉन्टोरिंग करनी है अपने फेस की।
तो यहाँ पे मैंने कॉन्टोरिंग कर लिया है, इस तरह से आपको कॉन्टोर करना है अपना पूरा फेस। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से अपनी नोज़ को कॉन्टोर कर लिया है। आप इस तरह से पतला कर लीजिए इसको, पत, आगे से पकड़ के उसके बाद आप नोज़ कॉन्टोर कर सकते हो, या फिर आप लोग अपने कोई पतला ब्रश हो अगर आपके पास तो उससे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने अपना पूरा फेस कॉन्टोर कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं ये वाला शेड ले रही हूँ अपने इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने अपने इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट कर लिया है, जिससे आपकी आईज़ बड़ी लगती हैं। एंड अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मेबलिन की ही ड्यू शेपर। तो यहाँ पे मैंने आईब्रो पेंसिल को यूज़ किया है अपने आईब्रोज़ को फिल करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से अपने आईब्रोज़ को फिल कर लिया है। एंड ये मैंने कर लिए हैं दोनों आईब्रोज़ फिल एंड ये हो गई हैं डन। इसके बाद यहाँ पे मैं मिस्टर ऑफ मिलान का ये ब्लश यूज़ कर रही हूँ। एंड आपको यहाँ पे इस तरह से ब्रश की हेल्प से स्माइल करते हुए ब्लश को अप्लाई करना है एंड जो भी एक्सेस हो उसको रिमूव कर देना है। उसके बाद आपको अप्लाई करना है। इसके बाद हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ फेसेस कनाडा की ही पैलेट एंड यहाँ पे मैंने फ़ैन ब्रश की हेल्प से हाइलाइटर को अप्लाई कर लिया है। तो आप लोग देख सकते हो जो भी हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं हमारे वहाँ वहाँ अप्लाई करना है, cupid bow, nose, chin and forehead and आपके चीक्स। तो यहाँ पे मैंने इसके बाद अप्लाई की है लिपस्टिक। तो यहाँ पे मैंने नायका की ही मॉडर्न मैट लिपस्टिक अप्लाई की है। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया है। अब इसमें मैं एक और शेड मिक्स करूँगी, यानी उसके लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लोटस की लिपस्टिक। तो ये शेड मैंने इसको मिक्स कर लिया है इन दोनों को एंड ये बहुत ही प्यारा शेड बन के रेडी हुआ था। तो आप लोग देख सकते हो मेरी लिपस्टिक का शेड। इसके बाद यहाँ पे मैं अप्लाई कर लूँगी फॉल्स लैशेस एंड यहाँ पे मैंने अप्लाई कर ली है। उसके बाद यहाँ पे मैं आईलाइनर लगा लूँगी इसके ऊपर, जिससे कि जो फॉल्स लैशेज़ हैं वो पता ना चले। इसके बाद यहाँ पे मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि ये ना लगे कि मैंने अलग से फॉल्स लैशेस लगाई हुई हैं। तो यहाँ पे मैंने लगा लिया है एंड ये हो गया है डन। इसके बाद यहाँ पे मैं लैक्मे नाइन टू फाइव का ही जेल काजल यूज़ कर रही हूँ एंड इस ब्रश की हेल्प से मैं अपनी लोअर वाटर लाइन पे काजल को अप्लाई कर लूँगी। एंड ये वाला शेड लिया है मैंने ब्लू शेड, जो मैंने अपनी लोअर आई लैशेस पे इस तरह से हाईलाइट करने के लिए यूज़ किया है। तो यहाँ पे हो गया है डन। इसके बाद यहाँ पे मैं हाईलाइट कर लूँगी अपने ब्राउज़ को। तो यहाँ पे मैंने इस ब्रश की हेल्प से अपने ब्राउज़ को हाईलाइट कर लिया है। जहाँ से आपकी ब्राउज़ मुड़ती हैं इस तरह से आपको वहीं से हाईलाइट कर लेना है, तो इससे बहुत ही प्यारी आईज़ लगती हैं। अब मैं अपने इयररिंग्स पहन लूँगी एंड ये मेरा कंप्लीट लुक है। तो आप लोग देख सकते हो ये बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही क्विक Makeup है। आप लोग फटाफट से ईद पे इस तरह से रेडी हो सकते हो। तो आप लोग को अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो गाइज़ लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएं एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। So guys that's all for today. Now I am going to end this video. See you in the next video. Till then bye bye, take care, stay home, stay safe.